नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 29 मई 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एक्सप्लेन पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर फ्रंट पेज पे देखें तो हम जो फर्स्ट आर्टिकल डिस्कस करेंगे वो है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट से रिलेटेड। अभी गवर्नमेंट के द्वारा जो नॉर्म्स निकाले गए हैं उनसे संबंधित इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। दूसरा हम देखेंगे नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन से रिलेटेड ये आर्टिकल है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसके आगे अगर हम देखें तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ आ जाती है, वो है आगे ये वाला आर्टिकल देखेंगे कि राजसमंद की एमपी दिया कुमारी को अभी नॉमिनेट किया गया है यूएन पैनल के लिए। तो ये आपके लिए यूएन पैनल में किसको नॉमिनेट किया है ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यूएन पैनल के बारे में इंफॉर्मेशन है वो जानेंगे। अच्छी रिपोर्ट है ये। आगे देखें फिर हम ये वाला आर्टिकल डिस्कस करेंगे जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को एक तरीके से डायरेक्शन दी है कि आप जो ऑर्फन बच्चे हो चुके हैं, जो अनाथ हो गए हैं, उनके लिए आप क्या अरेंजमेंट करोगे वो सोचो, आगे काम करो। ठीक है, इस आर्टिकल को देखेंगे। दूसरा आर्टिकल हम जो इसी पेज पे देखेंगे वो आपके सामने यहाँ पर डॉवरी केस को लेकर के जो डेथ्स होती हैं, होमिसाइड जिसको कहा जाता है, उसके बारे में हम देखेंगे। आर्टिकल अच्छा है, आगे चलते हैं। एक्सप्लेन पेज पे तीन तीन न्यूज़ है, तीनों की तीनों इंपॉर्टेंट है, डिटेल में देखेंगे। Edible Oil की प्राइसेस क्यों राइज हो रही हैं इसमें ये जानेंगे, क्या किया जा सकता है वो भी जानेंगे। इधर बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच में करेंसी स्वैप का एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। करेंसी स्वैप का मतलब क्या होता है, इंडिया का इंडिया के ऊपर क्या इफेक्ट है, साउथ एशियन इशू क्या है जानेंगे। लक्षद्वीप एडमिनिस्ट्रेशन के अगेंस्ट में जो लोकल प्रोटेस्ट हो रहा है उसको पूरा डिटेल में बताया, साथ में ज्योग्राफी भी जानेंगे क्या है पूरा मुद्दा। और एक छोटी सी ये पेपर क्लिप है, इसके बारे में छोटा सा हम थोड़ा सा नज़र डाल लेंगे। आगे देखते हैं। इकोनॉमी पेज पे जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड ये आर्टिकल है, इसमें से कुछ पॉइंट, एक दो पॉइंट देख लेंगे, बाकी तो आपको रिवाइज ही करना है वो देख लेंगे। और ये अभी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और ये जो सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज के बीच में जो खींचतान चल रही है उसी को लेकर के है, नहीं डिस्कस करेंगे इसको। फिर हम देखने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ एक तो ये मुद्दा, इसमें केवल इतना ही है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो नॉर्म्स है उनको ट्विटर के अलावा बाकी सभी सोशल मीडियाज़ प्लेटफॉर्म्स है वो फॉलो कर रहे हैं, ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। और एक ये छोटा सा न्यूज़ यहाँ पे बताया जा रहा है जिसमें ये कि जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स है वहाँ पर तो जो केसेज है ना, जैसे कभी कहीं पे बैंक फ्रॉड हो रहे हैं, कभी कार्ड को लेकर के, कभी नेट बैंकिंग को लेकर के, ट्रांजैक्शंस को लेकर के, तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स में तो रिड्यूस हुए हैं, जबकि प्राइवेट सेक्टर और फॉरेन सेक्टर के जो फॉरेन बैंक्स हैं उनमें कहीं ना कहीं केसेस राइज हुए हैं। तो एक बार डेटा पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा देख लेंगे, बाकी और कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, और बाकी और कोई भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट जो भी हमारे आर्टिकल्स हैं उनको डिटेल में। फर्स्ट न्यूज़ है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एक्ट को लेकर के जो रूल्स डिक्लेयर करने थे सरकार को वो अभी नहीं कर पाई है, पर फिर भी अभी कुछ गाइडलाइंस दी गई है पांच स्टेट्स में कुछ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस को। अब वो देखते हैं क्या है पूरा मुद्दा। देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्ट तो पारित करवा लिया गया था सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019, ठीक है। इस एक्ट के बेसिस पे जो हमारे पड़ोसी तीन देश हैं जिन जिनके नाम है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, इन तीनों देशों के जो माइनॉरिटीज़ हैं उनमें माइनॉरिटीज़ कौन हो गए? उन देशों के minorities Hindus, Sikhs, Buddhist, Jains, Parsis और क्रिश्चियंस। अगर वो इंडिया में आते हैं और वो 31 दिसंबर 2014 से पहले के आए हुए हैं तो उनको सिटीजनशिप दे दी जाएगी। अब होता क्या है कि 2019 का ये एक्ट था, इस एक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए रूल्स बनाने थे। अब रूल्स तो अभी फ्रेम कर नहीं पाई है सेंट्रल गवर्नमेंट, पर जो सिटीजनशिप एक्ट सिटीजनशिप एक्ट 1955 है ना, उसके अंतर्गत और सिटीजनशिप रूल्स हैं 2009 के, उनके अंतर्गत ये गाइडलाइंस दी गई है पांच स्टेट्स के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स को। और वो पांच स्टेट कौन कौन से हैं अभी? गुजरात, छत्तीसगढ़, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब। अब इन स्टेट में एडमिनिस्ट्रेशन को क्या कहा है कि आप जो जो भी आपके पास में एप्लीकेशंस आई हुई हैं उनको आप वेरीफाई करो, चेक करो कि वो एलिजिबल हैं क्या सिटीजनशिप लेने के लिए, इन सारी कंडीशंस को ध्यान में रख के। तो ऐसे में उनको फिर बाद में सिटीजनशिप देने की बात कर दी गई है। पर अभी तक भी आप ये ध्यान रखना कि सिटीजनशिप के लिए नए रूल्स नहीं फ्रेम हुए हैं, पुराने वाले रूल्स के बेसिस पे ही काम किया जा रहा है, ये ध्यान रखें आप। आगे चलते हैं, क्योंकि अभी तक सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 के अंदर में अभी तक देखो कोई रूल्स फाइनलाइज हुए नहीं है, तो ऐसे में आप जान सकते हो कि 1955 वाला एक्ट और 2009 के जो रूल्स हैं उन्हीं के बेसिस पे ये काम किया जाएगा। सिटीजनशिप एक्ट 1955, उसमें जो सेक्शन 16 है उसके बेसिस पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ को गाइडलाइन देते हैं और उसी के बेसिस पे वहाँ पे सिटीजनशिप को फाइनलाइज किया जाएगा। तो section six of citizenship act of 1955, ये प्रोविज़न हमने ऑलरेडी देख लिया, कलेक्टर्स को फाइनलाइज कर सकते हैं। अब इसमें अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, अगर आप किसी स्टेट पॉइंट ऑफ व्यू से प्रिपरेशन कर रहे हो तो गुजरात में तो देखो मोरबी, राजकोट, पाटन, वडोदरा। इसी तरीके से दूसरी तरफ देखिए तो छत्तीसगढ़ में है दुर्ग और बालोद बालोद बाजार। इसी तरीके से राजस्थान में है जालोर, उदयपुर, पाली, बाड़मेर और सिरोही। हरियाणा की बात करो तो फरीदाबाद और पंजाब में बात करो तो जालंधर। इन स्टेट्स में इसको इंप्लीमेंट करने के लिए अभी डायरेक्शन दे दी गई है। ठीक है, इतना ही कुछ बताया हुआ, ज़्यादा नहीं। एप्लीकेशन जो वो ऑनलाइन लगाई जाएगी, वेरिफिकेशन होगा प्रॉपरली कलेक्टर और या फिर सेक्रेटरी लेवल के इंडिविजुअल या अथॉरिटी के द्वारा वो फाइनलाइज किया जाएगा। ठीक है, यही चारे मुद्दे हैं और तो कुछ है नहीं। आगे चलते हैं, ऑनलाइन पोर्टल का डिटेल ये आपके सामने आई गया है, बाकी और तो आप देख सकते हो, ज़्यादा कुछ है नहीं। नेक्स्ट रिपोर्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट रिपोर्ट है फ्रंट पेज से कि बिहाइंड 500 बिलियन ऑफर, जो एडवर्टीजमेंट के थ्रू 500 बिलियन डॉलर का ऑफर दिया गया है, उसमें प्रमोटर के बारे में क्लैरिटी है नहीं। यूएस की एक फर्म का नाम आ रहा है जिसका नाम है लैंडोमस ग्रुप। यहाँ पे ये देखो आपके सामने है। इस ग्रुप के बारे में आपने भी बहुत कम सुना होगा और यही चीज़ इस रिपोर्ट में बताई जा रही है। बेसिकली किसने कितना इन्वेस्ट किया है ये तो हमारे लिए इतना काम का है नहीं, बस एक तो ये देख सकते हो कि इंडिया यूएस रिलेशनशिप अच्छे चल रहे हैं तो ऐसे में यूएस से इन्वेस्टमेंट बहुत आ रहा है। एक तरफ जहाँ सिंगापुर से सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है तो दूसरे नंबर पर कहाँ से आ रहा है हमारे, सॉरी मॉरिशस से है। मॉरिशस, सिंगापुर और यूएस, ये तीन कंट्रीज ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ पे करते हैं, यहाँ इन देशों से हमारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आता है। तो ये जो 500 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट जो यूएसए की फर्म करना चाह रही है ना, जिसका नाम है लैंडोमस रियलिटी, तो वो 500 बिलियन का इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है किसमें, इंडिया की जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन का प्रोविजन जो किया गया था ना, जिसमें कि हमारी इकोनॉमी का टारगेट था कि हम पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनेंगे आने वाले पाँच सालों में। अब वो बात अलग है कि अभी तो कोविड नाइन्टीन ने आकर के सारी परेशानी क्रिएट कर दी है, बट फिर भी अभी तक भी ये कहीं ना कहीं नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जो है वो रेलेवेंट है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन को UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो। ये देखो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आ-, आती है, उसी के अंडर में ऑपरेट किया जा रहा है। इसके अलावा एनआईपी की बात करो तो department of economic affairs ministry of finance, उसके अंडर में ये काम करेगी। तो आपको एनआईपी मतलब नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के बारे में डिटेल पढ़नी है। अगर पहले से नोट्स बने हुए तो रिवाइज कर लो, नहीं बने हुए तो एक बार ज़रूर से पढ़ लो इसको, ठीक है। आगे चलते हैं। राजस्थान के राजसमंद से एमपी है दिया कुमारी, ये वैसे राजघराने से बिलोंग करती है। राजस्थान के राजघराने जो है ना, जयपुर का जो राजघराना है वहाँ से बिलोंग करती है, वहाँ की बेटी है ये। तो इनका नॉमिनेशन अभी हुआ है ब्यूरो ऑफ आईपीयू, जिसकी फुल फॉर्म आप अगर देखो तो यहाँ से देख सकते हो, bureau of inter parliamentary union, IPU इसको बोला जा रहा है, I, IPU standing committee of United Nation affairs, ये पूरा नाम आप लिख लोगे। अब ये क्या है, इसका आंसर इसी आर्टिकल में है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम ये डिस्कस कर रहे हैं। तो देखो आईपीयू जो है एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें एमपीज पार्टिसिपेट करते हैं 179 कंट्रीज़ के। और काम क्या होता है यहाँ पर, ये एमपीज एक तो डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो पार्लियामेंट्री डिप्लोमेसी यहाँ पर देखने को मिलती है। एक एक देश के एमपीज जो हैं वो अपनी प्रैक्टिस को दूसरे देश के एमपीज के साथ में शेयर करते हैं, तो ऐसे में क्या हो गया, इंटरनेशनली एक डेमोक्रेटिक मैनर आपको प्रमोट होता हुआ दिखाई देगा। दूसरा, एम्पावरमेंट मिलता है कि पार्लियामेंटेरियन को कैसे काम करना चाहिए, कैसे इंटरनेशनली पीस प्रमोट हो सकती है, कैसे डेमोक्रेसी प्रमोट हो सकती है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए आप कैसे प्रोग्रेस कर सकते हो वर्ल्ड वाइड। इसके लिए इस प्लेटफॉर्म आईपीयू पे डिस्कशन किए जाते हैं। तो ऐसे में एमपीज़ को साथ में लाना, उनका पार्टिसिपेशन इंश्योर करना और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज कंडक्ट कराना, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। आप जानोगे इसका एस्टेब्लिशमेंट हो गया था, आप देखो 1889 में इस आईपीयू को एस्टेब्लिश कर दिया गया था, नंबर वन। और एस्टेब्लिश करने वाले दो कंट्रीज थे, फ्रांस और यूके, क्योंकि 1889 से पहले हमारे पास में कोई इंटरनेशनल कम्युनिटी का कोई ऐसा कोई था ही नहीं बॉडी। तो आप देखोगे इसके बाद में इस बॉडी के द्वारा इस इंस्टीट्यूशन के जो अब जितने भी कॉन्फ्रेंसेज होती है, डिस्कशन होते हैं, तो उसका असर या फिर उसका इम्पैक्ट कहाँ कहाँ पर जाता है। सबसे पहले तो इंटरनेशनल लॉज के डेवलपमेंट में हेल्प मिलती है। दूसरा, अलग-अलग इंस्टीट्यूशन जैसे कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, वो भी कहीं ना कहीं नॉलेज गेन करता है इस तरीके की कॉन्फ्रेंस से। साथ में the league of nation जो कि यूनाइटेड नेशन से पहले हुआ करता था, ठीक है, उन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में जो स्टैब्लिश किया गया था, पर वो बात अलग है, वो फेल हो गई थी वो इंस्टीट्यूशन, तो ऐसे में यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन 1945 में बाद में स्टैब्लिश करनी पड़ गई थी। बट लीग ऑफ नेशन को भी कहीं ना कहीं गाइड किया था इस इंस्टीट्यूशन ने, और यूनाइटेड नेशंस को तो कहीं ना कहीं कर ही रहा है। अब आप देखोगे आईपीयू का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, जिनेवा, स्विट्जरलैंड। तो ये इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसलिए हमने ये पिक किया। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ है, सुप्रीम कोर्ट ने डिस्ट्रिक्ट्स को ये कह दिया कि आप भाई चार्ज लो और जो भी ऑर्फेंड हैं इस कोविड के चलते जो बच्चे भी अनाथ हो गए हैं उन बच्चों का आप ध्यान रखो। कल हमने केरला वाला ऑप्शन तो देख ही लिया था न्यूज़ में, कल थोड़ा लेट हो गया था वीडियो, खैर, पर हमने शाम को केरला वाला मुद्दा तो हमने देख ही लिया था कि केरला सरकार तीन लाख रुपए बच्चे को दे रही है और साथ में ये भी कह रही है कि दो हज़ार रुपये पर मंथ आपको एक फाइनेंशियल असिस्टेंस में मिलेगी और जब तक बच्चे ग्रेजुएट नहीं हो जाते तब तक उनका एजुकेशन का पूरा खर्चा भी राज्य सरकार उठाएगी। तो उसी चीज़ को ध्यान में देख करके सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिए हैं कि अभी जो स्टेट एडमिनिस्ट्रे स्टेट में जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हैं उनको अपने हिसाब से काम करने की ज़रूरत है। इसमें अभी जो national commission for protection of children's right, ठीक है, एन सी पी सी आर, इसके द्वारा एक बाल स्वराज करके एक पोर्टल सेट सेटअप कर दिया गया है। आप वहां पर पूरा डेटा अपलोड करो और उसके बाद में प्रॉपर काम करो। आपको गाइडलाइन की नेक्स्ट मतलब गाइडलाइन की वेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशानियां हो रही हैं। ऐसे में कहीं दूसरी परेशानियां ना शुरू हो जाए उसके लिए आप काम करना शुरू कर दो। नंबर एक बात तो ये कही। दूसरा, हमारे यहाँ पर बच्चों को जस्टिस दिलाने के लिए जुवेनाइल जस्टिस एक्ट हमारे ऑलरेडी अवेलेबल है, तो ऐसे में इस एक्ट के अंडर में भी प्रोविजंस आपके पास में है कि जो डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ हैं उनके ऊपर कहीं ना कहीं ये ऑब्लिगेशन है कि उनको बच्चों की वेलफेयर के लिए काम करना पड़ेगा। अब आपके लिए काम आ गया है एक, ये जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में पूरी डिटेल गेन कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन बन जाते हैं। पोक्सो मैंने पहले बता ही दिया था, दोनों के बारे में सर्च करना है juvenile justice act for UPSC, मिल जाएगी पूरी डिटेल आपको आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से प्रिपरेशन से। नोट्स बना लेना जरूर से, शॉर्ट में बनाना, छोटे से छोटे मतलब कीवर्ड्स लिखने की कोशिश किया करो, ज़्यादा लंबा मत खींचो, ठीक है, आदत पड़ जाएगी। कुछ लोग बोलते हैं सर नोट्स बनाना सिखाओ, अरे भैया आप धीरे धीरे बनाना तो शुरू करो, सीख जाओगे अपने आप धीरे धीरे, क्योंकि फिर आपको लगेगा अरे यार मैं इस इस पेज को, आप कोशिश करो जैसे आप शुरुआत में पेज बनाते हो, ठीक है, कैसे ट्रेनिंग होती है नोट्स बनाने की, मैं आपको घोल के नहीं पिला सकता, I am telling you. करना क्या है, सिंपल सा, आप अपने नोट्स तैयार करो ऑनलाइन, फिर उसके बाद में उन नोट्स को और समराइज करने की कोशिश करो कि उन नोट्स में से नोट्स बने, फिर देखो आपको पता पड़ता है कि नहीं कि कौन से कीवर्ड होते हैं, कहाँ से कौन सी चीज़ पिक करनी होती है, समझ गए। तो ये थोड़ा प्रैक्टिस करो मेरे कहने पे जो मैंने बताया आपको। ये आपको पढ़ना है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में पूरी डिटेल। नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि आप लॉ को इंटरप्रीट करो जिससे कि ये सामाजिक बीमारी, सामाजिक इविल जो है, जो डॉवरी के चलते आ, मतलब लड़कियों की लड़कियों को मौत के घाट उतार दिया जाता है, तो बोले ये बीमारी ख़त्म होनी चाहिए समाज की। पर यह भी ध्यान रखो कि आप अगर इन लॉज को स्ट्रिक्टली अगर इंटरप्रीट करने लग गए तो कहीं ना कहीं सोसाइटी में जो लोग हैं उनको परेशानी का सामना ना करना पड़े, ये भी ध्यान रखना पड़ेगा। ये बात कही है सुप्रीम कोर्ट ने अब दूसरे जो कोर्ट्स हैं उनको कि डावरी डेथ केसेस को अगर आप आप कर रहे हो, प्रोसिक्यूट कर रहे हो या आपकी यहाँ पर प्रोसीडिंग्स चल रही है, तो थोड़ा सा आप अलर्ट होकर के फिर बाद में आगे बढ़ो। देखो ये चीज़ तो वाकई में बहुत ही बेकार है कि हमारे यहाँ पर दहेज के चलते अभी भी कहीं ना कहीं ब्राइड के जलाने की ये कई मुद्दे हमारे सामने आते रहते हैं जो कि गलत है। इनको रोकने के लिए हमारे यहाँ पर dowry prohibition act already available है, उसमें जो एक सौ एक छियानवेवां अमेंडमेंट जो हुआ था, ठीक है, उसमें उसके बेसिस पे सेक्शन 304 बी ये इंट्रोड्यूस कर दिया गया था हमारे जो इंडियन पीनल कोड है आईपीसी में, उसमें, और उसमें ये प्रोविज़न कर दिए गए थे। उसमें डॉवरी डेथ को एक तो डिफाइन किया गया था और साथ में पनिशमेंट भी वहाँ पर कुछ कैटेगराइज की गई थी। अब अगर स्टेटमेंट देखो सेक्शन 304 बी ऑफ आईपीसी, तो ये कहता है कि डॉवरी डेथ जो है वो किसी वुमेन की डेथ जो कि उसको जलाने की वजह से हुई हो, या फिर उसकी बॉडी पे कोई इंजरी हुई हो, या फिर अदरवाइज कोई और नॉर्मल सर्कमस्टांसेस नहीं रही हो, तो ऐसे में कोई भी इंडिविजुअल जिसकी डेथ शादी के सात साल के अंदर अंदर हुई हो तो आप उसको इस तरीके से देखो, मतलब सात साल के अंदर अंदर एक टाइम लिमिट फिक्स कर दी। दूसरा ये भी कहा कि डेथ होने से पहले क्या सिचुएशन वहाँ पर चल रही थी, क्या वहाँ पर उसके ससुराल वाले उसके साथ में कोई मतलब निर्दयता से व्यवहार व्यवहार कर रहे थे, या कोई हरासमेंट किया जा रहा था हस्बैंड के द्वारा या फिर हस्बैंड की कोई भी रिलेटिव के द्वारा, तो उसको हम कहीं ना कहीं ये मतलब कोर्ट्स ये देखें कि वो डॉवरी के डिमांड में हो रहे थे या फिर कोई और मुद्दा था। तो ये है पूरा मुद्दा। तो ऐसे में हमारे chief justice of India N V Ramana ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिए हैं कि स्ट्रिंजेंट प्रोविजंस यहाँ पर दिए हुए हैं इस मैनेज को ख़त्म करने के लिए, पर अगर हमने स्ट्रिक्टली ऑब्जर्व कर लिया, इंटरप्रीट किया कि मतलब वर्ड टू वर्ड, मतलब पॉइंट टू पॉइंट आप चलने लगे, तो कहीं ना कहीं मुश्किलें पैदा हो सकती है समाज में। तो एक बैलेंस बनाने की यहाँ कोशिश की है कि वाकई में जो गलत काम करे उसको तो सज़ा मिलनी चाहिए, पर कई अभी क्या होता है इन डॉवरी एक्ट का इसका क्या मिसयूज़ भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। ऐसे में क्या होता है कि जो लड़के वाले होते हैं उनका भी हारसमेंट देखने को मिलता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रख करके और फिर बाद में chief justice of India N V Ramana ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिए हैं कि हमें कहीं ना कहीं इंटरप्रिटेशन ऑफ these laws इसी तरीके से रखना है जिससे कि ये बीमारी भी खत्म हो और किसी का अनजाने में भी किसी का हरासमेंट नहीं हो। मुद्दा क्या था कि हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट के द्वारा एक वर्डिक्ट आया, मतलब एक सेंटेंस दिया गया था एक इंडिविजुअल को ये डाउरी के मुद्दे को लेकर के कि शादी के तेरह महीने के अंदर अंदर लड़की की मौत हो जाती है और उसको कहीं ना कहीं दहेज के नाम पे मारा जाता है। फिर बाद में प्रोसिक्यूशन आगे बढ़ती है तो पता पड़ता है कि आपके पास में सबूत ही नहीं है कि डाउरी मांगी गई थी क्या। तो यही चीज़ कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो जाती है कि आप अगर सेक्शन 304 बी आईपीसी के को यूज़ करते हो तो उस टाइम पर आप थोड़ा सा ध्यान रखो। अब बात कर लेते हैं इंटरनेशनल इंटरप्रिटेशन और रिपोर्ट्स हमारे पास में क्या अवेलेबल है, क्योंकि ये रिपोर्ट्स आपको women empowerment point of view से डाउरी पे कभी लिखने को मिले तो ये रिपोर्ट आपको बहुत हेल्प करेगी और क्या पता प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आ जाए। एक तो ये ग्लोबल स्टडी ऑन होमिसाइड जो कि gender related killing of the women and girls इससे रिलेटेड थी, ये पब्लिश की गई थी United Nation Office on Drugs and Crime के द्वारा। ये आप रिपोर्ट ऐसे कैसे लिख लो नाम। इस रिपोर्ट में क्या हाईलाइट हुआ, ये 2018 की रिपोर्ट है जिसमें ये बताया था कि डॉवरी डेथ्स की अगर बात करें तो जो टोटल ओवरऑल फीमेल होमिसाइड जो इंडिया में हो रहा है ना, उसमें 40 टू 50 परसेंट केवल और केवल दहेज के चलते होता है, ठीक है। तो एक तो ये चीज़। दूसरी तरफ ये कोई ये बात हम ये नहीं कह सकते कि इंटरनेशनली रिपोर्ट अवेलेबल है। आप देखोगे हमारे यहाँ पर 2019 का जो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो जो रिपोर्ट आती है उसमें ये बताया गया कि 7115 ऐसे केसेस रजिस्टर हुए हैं जो कि आईपीसी के 304 बी, जो कि डॉवरी से रिलेटेड जो भी होमिसाइड्स हो रहे हैं उनसे रिलेटेड केसेस रजिस्टर हुए हैं। तो ये दोनों चीज़ें हमें क्या शो करती हैं कि कहीं ना कहीं ये मैंने अभी भी चलता आ रहा है, हमें भी पता है ये चीज़ का। साथ में दो उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर 2016 के बीच में ये जो फिगर है ना, कौन सा होमिसाइड ड्यू टू डोवरी, ये बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हो रहा, बिल्कुल भी डिक्लाइन नहीं कर रहा, एकदम यूँ मानो कांस्टेंट बना हुआ है। तो इस मैनेस को ख़त्म करने की भी ज़रूरत है, तो कहीं हैरेसमेंट ना हो उस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। ये रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देख लो इसको ढंग से, लिख लो इसके बारे में। आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम आए एडिटोरियल पेज, एक्सप्लेन पेज पे। एक्सप्लेन पेज पे हमारे पास में है कि Edible Oil की प्राइसेस इतनी राइज क्यों हुई है। देखो पहले तो मुद्दा ये है कि एडिबल, ये जो Edible Oil हम यूज़ करते हैं इसमें वजह क्या है वो हम देखते हैं और कितना बड़ा है थोड़ा सा ये देख लेते हैं। देखो पिछले एक साल में छः जो Edible Oils हम यूज़ करते हैं, जैसे कि ग्राउंडनट ऑयल, मूंगफली का तेल हो गया, सरसों का तेल हो गया, वनस्पति तेल हो गया, सोयाबीन का तेल हो गया, और ये जो सनफ्लावर ऑयल होता है वो, और पाम ऑयल हो गया। तो इनमें 20 से 50, 20 से 56 परसेंट की प्राइस राइज देखी गई है। और डेटा अवेलेबल कहाँ पर है? डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर की वेबसाइट पे। तो वहाँ से जब देखा गया तो मस्टर्ड ऑयल की प्राइस पिछले एक साल में लगभग 44 परसेंट तक राइज हो गई, जो कि पिछले साल एक सौ अट्ठारह रुपये किलो बिक रहा था, वो अभी एक सौ इकहत्तर रुपये किलो बिकना शुरू हो गया। सिमिलरली अगर सनफ्लावर ऑयल की बात करोगे तो उसमें भी लगभग पचास परसेंट का जो प्राइस राइज है वो देखा गया। ये यहाँ से बोल रहा हूँ मैं सारी चीज़ें, ठीक है। तो फैक्ट ये निकल के आ रही है प्राइस राइज बहुत ज़्यादा है। तो एक मंथली एवरेज रिटेल प्राइस की अगर बात करें तो छः Edible Oil हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो पिछले 11 सालों में हाईएस्ट रेट अभी चल रही है कुकिंग ऑयल की, जो कि अपने आप में बहुत ही ज़्यादा, अभी एक तरफ तो हाउस होल्ड की इनकम रुक रही है, दूसरी तरफ महंगाई बढ़ रही है, तो बहुत ज़्यादा परेशानियां बढ़ती चली जा रही है। तो ऐसे में हमारा डिस्कशन करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा बात आ जाती है कि कितना ऑयल हम कंज्यूम करते हैं इंडिया में। तो देखो जैसे जैसे हमारे पास में इनकम लेवल बढ़ता चला जाता है ना, उस तरीके से हमारी फूड हैबिट्स भी चेंज होती है। तो ऐसे में Edible Oil कंजम्पशन बढ़ गया पिछले कुछ सालों में। अब इसमें आप पर्टिकुलर बात करो उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से दो हज़ार चार पाँच के बीच की बात करें, दस ग्यारह साल के बीच में, तो per capita consumption monthly basis पे अगर देखें तो रूरल रीजन में जो पॉइंट थ्री सेवन किलोग्राम हुआ करता था, एक बंदा point three seven kilogram oil consume कर रहा था गांव में, वो दो हज़ार चार पाँच में बढ़ा करके कितना हो गया, पॉइंट फोर एट किलोग्राम। सेम चीज़ आपको ट्रेंड देखने को मिलेगा अर्बन रीजन में। तो ये चीज़ का क्या शो कर रही है कि Edible Oil कंजम्पशन हमारे यहाँ पर बढ़ा है। और दूसरी तरफ अगर ministry of agriculture and farmers के अकॉर्डिंग देखें फार्मर्स वेलफेयर के अकॉर्डिंग देखें तो per capita availability of vegetable oil की बात करें तो अवेलेबिलिटी तो हमारे कंट्री में कितनी आ रही है, 19.10 से 19.80 किलो, किलोग्राम पर ईयर, जबकि मंथली कितना कंजम्पशन हो रहा है ये आपके सामने है। शहरों में अभी लोग कंजम, कंज्यूम कर रहे हैं जो Edible ऑयल्स हैं उनकी बात करें तो महीने का पॉइंट छः छः किलोग्राम, जबकि गांव में अभी कितना कर रहे हैं लगभग लगभग पॉइंट फोर एट किलोग्राम। ये अभी डेटा दो हज़ार चार पाँच के बाद में बता रहे हैं राइटर कि हमारे पास में इतना अवेलेबल है नहीं, पर हम थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि कहीं ना कहीं जैसे ही थोड़ा इनकम लेवल इंक्रीज होता है तो फूड हैबिट्स भी चेंज हुई है, तो हमने ऑयल को कंज्यूम करना और ज़्यादा बढ़ा दिया है। और अवेलेबिलिटी आपको पता पड़ रही है कि सालाना एक बंदे के लिए हमारे देश में 19 किलो के लगभग, 19 से 20 किलो के लगभग ये अवेलेबल होता है Edible ऑयल। ठीक है, अब बात ये आती है कि हम डोमेस्टिकली कितना प्रोड्यूस करते हैं और इंपोर्ट कितना करते हैं। तो देखो डोमेस्टिकली तो प्रोडक्शन हमारे यहाँ पर आप देखोगे 8.63 से 10.65 मिलियन टन ही हमारे यहाँ पर प्रोड्यूस होता है, जबकि डिमांड कितनी है 23.48 से 23.92 मिलियन टन्स। तो डिफरेंस देखो कितना है, तेईस मिल, तेरह मिलियन टन से भी ज़्यादा का डिफरेंस है। और हम फिर बाद में इंपोर्ट करते हैं। हमारे यहाँ पर अगर डोमेस्टिक अवेलेबिलिटी की बात करें तो प्राइमरी सोर्सेज की बात करें तो ऑयल सीड जैसे कि मस्टर्ड हो गया, ग्राउंडनट हो गया, सीधा उनसे तेल निकाला जाता है। सेकेंडरी सोर्सेज वो हो गए जैसे कोकोनट से तेल निकालना, ऑयल पाम जो होता है या राइस ब्रांच से ऑयल निकालना या कॉटन सीड से तेल निकालना। ऐसे में ओवरऑल हमारे पास में ज़्यादा तेल की अवेलेबिलिटी नहीं है। हमारे पास में मैक्सिमम कितनी अवेलेबिलिटी है, 10.65 मिलियन टन्स। तो बचे हुए 13 मिलियन टन आप क्या करते हो, इंपोर्ट करते हो। और इंपोर्ट करने के लिए हम अलग अलग कंट्रीज पे रिलाई करते हैं, जिसमें तेरह पॉइंट और टोटल कितना रुपया हमारा खर्च हो जाता है इंपोर्ट करने में, इकसठ हज़ार पाँच सौ उनसठ करोड़ रुपए। लगभग हमारी डिमांड जितनी है ऑयल की उसका 56% तो हम इंपोर्ट करते हैं। This is very important data, लिख लो। फिर आगे देखो कि मेनली हम इंपोर्ट जो करते हैं उनमें पाम ऑयल इंपोर्ट करते हैं जो कि 7 मिलियन टन होता है। सोयाबीन ऑयल हमारा 3.5 मिलियन टन इंपोर्ट होता है। सनफ्लावर ऑयल की बात करो तो 2.5 मिलियन टन्स हम इंपोर्ट करते हैं। अब इंपोर्ट कहाँ कहाँ से करते हैं, तो सोयाबीन ऑयल तो हम मेनली करते हैं अर्जेंटीना और ब्राज़ील से। फिर बात करोगे पाम ऑयल की तो इंडोनेशिया और मलेशिया से। फिर बात करोगे सनफ्लावर ऑयल की तो यूक्रेन और अर्जेंटीना से। तो ऐसे करके हमारे यहाँ पर मेनली जो इंपोर्ट हम जिन कंट्री से करते हैं वो है अर्जेंटीना, ब्राज़ील, इंडोनेशिया, मलेशिया और यूक्रेन। यहाँ से हम Edible ऑयल को मेजरली इंपोर्ट करते हैं। अब बात यह आ जाती है प्राइस राइज क्यों हो रहा है। प्राइस राइज के पीछे देखो तीन चार वजह हैं, ठीक है। प्राइस राइज के पीछे डोमेस्टिकली तो हमें पता ही है लॉकडाउन लगा पड़ा है, तो ऐसे में सप्लाई नहीं हो पा रही है। बट इंटरनेशनल मार्केट में भी आप देखोगे तो प्राइस राइज हो रहा है। अब जैसा कि हमें पता है कि हम छप्पन परसेंट हमारी डिमांड जो है वो पूरी कर रहे हैं इंटरनेशनली इंपोर्ट करके, तो ऐसे में अगर इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइस अगर इंक्रीज हो रही तो इसका असर डेफिनेटली हमारे यहाँ पर भी महंगाई पर पड़ेगा, और महंगाई बढ़ी है और वही रिजल्ट है। इसके पीछे वजह क्या हो गई, एक तो कि कहीं ना कहीं अभी जो बायोफ्यूल्स की तरफ जो टिल्ट देखा गया है, ठीक है, तो उसमें क्या किया जाता है, जो Edible Oil है ना वो ही यूज़ करना शुरू कर दिया जाता है। जैसा कि अभी ब्राज़ील, यूएसए, यहाँ पर क्या हो रहा है कि पोल्यूशन को कंट्रोल करने के चलते बायोफ्यूल पर रिलायंस ज़्यादा आने लग गई है। तो ऐसे में वो कंट्रीज़ जो हैं वो Edible Oil को कहाँ शिफ्ट कर रहे हैं, कंज्यूमेबल ऑयल की बजाय वो शिफ्ट करके लेके जा रहे हैं कहाँ पर, फ्यूल डिमांड की तरफ। दूसरी तरफ आप देखोगे कि मलेशिया में, मलेशिया से हम पाम ऑयल इंपोर्ट करते हैं। मलेशिया में अगर आप देखो तो पर टन वहाँ की कम, वहाँ की करेंसी और मलेशिया की रिंगित, ठीक है, मलेशिया की रिंगित करेंसी होती है जैसे हमारा रुपया है, तो एक टन अड़तीस सौ नब्बे रिंगित के ऊपर भाव में चल रहा है अभी, जो कि एक साल पहले केवल बाईस सौ इक्यासी रिंगित पर ईयर पर टन के हिसाब से चलता था। सिमिलरली ये बात हो गई पाम ऑयल की। इसी तरीके से Chicago board on trade, board of trade, इसमें आप देखोगे तो यहाँ पर बात होती है सोयाबीन की, क्योंकि यूएसए सोयाबीन का अच्छा प्रोड्यूसर है, ठीक है। तो ऐसे में वहाँ पर अभी जो भाव चल रहे हैं सोयाबीन के वो चल रहे हैं पाँच सौ उनसठ पॉइंट पाँच एक डॉलर पर टन, जो कि पिछले साल हुआ करते थे कितने, तीन सौ छः पॉइंट एक छः डॉलर पर टन। तो ऐसे में डिफरेंस आप देखो कि इंटरनेशनल मार्केट में कितना ज़्यादा प्राइस है। अभी होती क्या है ये देखो कि इसमें फ्यूचर कमोडिटी ट्रेड होती है, ठीक है। इसमें आप देखोगे ना ट्रेडेड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, इसमें क्या हो गया कि आज आपने जैसे मई चौबीस को कॉन्ट्रैक्ट कर लिया तो अभी जो भाव आपको मिल रहे हैं मई चौबीस को, वो डिलीवरी होगी आपको जुलाई में जाकर के। जहां जैसे यहाँ पर आप देखो कि कॉन्ट्रैक्ट तो देखो फाइनलाइज हो जाता है मई में, और उस टाइम पर भाव देने पड़े कितने, एक टन के पाँच सौ उनसठ पॉइंट पाँच एक डॉलर। अब वो डिलीवरी कब होगी, जुलाई में। तो ऐसे में आज आपने फिक्स कर दिया और फ्यूचर में डिलीवरी हो रही है तो वो हो जाता है ट्रेडेड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट। ये ध्यान रखना आप, ये इकोनॉमिक्स की एक इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी हमें हमारी यहाँ पर क्लियर हो गई। तो ऐसे में आप देखो कि सी ओ बी टी और ये मलेशिया वाला जो डेरिवेटिव एक्सचेंज वाला है, बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज, ये, ये वहाँ का कमोडिटी एक्सचेंज है, और ये शिकागो वाला जो है ये यूएसए का कमोडिटी एक्सचेंज है। अब यहाँ की रेट्स जो है वो कहीं ना कहीं Edible Oil की प्राइस को वेरी करती है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है। Similarly food and agriculture organisation United Nation की ये स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, उनके द्वारा जो प्राइस इंडेक्स रिलीज किया गया था उसमें भी ये बताया गया था कि वेजिटेबल ऑयल जो है वो लगातार बढ़ता चला जा रहा है, तो उसका असर तो कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलेगा। फिर बात आ जाती है कि क्या इंटरनेशनल प्राइसेस जो हैं वो बढ़ रही हैं, तो उसके पीछे वजह क्या है। तो एक वजह तो मैंने आपको पहले ही बता दी है कि बायोफ्यूल जो है वो ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है, तो ऐसे में वेजिटेबल ऑयल पे ज़्यादा रिलायंस हो गई है। रही सही में आप देखोगे कि Edible Oil का शिफ्ट होना शुरू हो गया कहाँ से, फूड बास्केट से फ्यूल बास्केट की तरफ, जिसमें जो मेन कंट्रीज है वो है यूएस, ब्राज़ील और दूसरे और कंट्रीज भी हैं। एक इसमें दूसरी वजह आ गई कि चाइना जो है वो अब लगातार कहीं ना कहीं खरीदारी कर रहा है, स्टॉक पाइलिंग कर रहा है, बहुत ज़्यादा इकट्ठा कर रहा है, क्योंकि चाइना में अभी जब first wave of Covid nineteen आई थी उस टाइम पे खाने की शॉर्टेज आ गई, तो ऐसे में चाइना कहीं ना कहीं कोशिश कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा इकट्ठा कर ले इनको जो भी फूड आइटम्स हैं, जिससे कि आगे क्राइसिस का सामना ना करना पड़े। सिमिलरली मलेशिया में लेबर क्राइसिस भी चल रहा है और ला नीना इवेंट जब आता है तो इसका मतलब हो गया पानी की अवेलेबिलिटी ज़्यादा। अब ड्राई सीजन की शॉर्टेज के चलते कहीं ना कहीं पाम जो है, पाम ट्री है, वो पूरा डेवलप नहीं हो पाता। अब डेवलप नहीं हो पाए तो फिर उसका फ्रूट जो है वो डेवलप नहीं हो पाएगा, तो पाम ऑयल कहाँ से आएगा। तो ऐसे में ला नीना का इफेक्ट इंडोनेशिया और मलेशिया में पाम ऑयल प्रोडक्शन पर भी पड़ा है। और एफ ए ओ की जो रिपोर्ट है वो हमने देखी ली कि कहीं ना कहीं अभी इंटरनेशनली, जैसे अर्जेंटीना की हमने अब बात की तो अर्जेंटीना में क्या ड्राई स्पेल चल रहा है, वहाँ पे बहुत कम बारिश हो, हो रही है, तो ऐसे में वहाँ पर प्रोडक्शन कम हो पा रहा है ऑयल सीड्स का। दूसरी तरफ यूएसए में भी जो है टेम्परेचर वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब वो जो एक फेवरेबल कंडीशन होनी चाहिए ना, वो कंडीशंस नहीं बन पा रही है। कई जगहों पर टेम्परेचर है वो बिलो एवरेज है, मतलब जहाँ पर ठंड ज़्यादा पड़ रही है तो उसकी वजह से मतलब क्लाइमेट एक मुद्दा बन गया, उसके चलते भी कहीं ना कहीं क्लाइमेट इंटरनेशनल इंटरनेशनल कम्युनिटी में क्या कोविड का असर और जो बायोफ्यूल की तरफ टिल्ट हो रहा है धीरे धीरे क्लाइमेट चेंज को ध्यान में रखते हुए, तो ऐसे में कहीं ना कहीं प्राइसेस हैं वो राइज हो गई। अब बात ये आ जाती है किया क्या जा सकता है। बोला करने के लिए एक तो ऑप्शन ये है कि जो इंपोर्ट ड्यूटीज़ लगाई जाती है उनको रिड्यूस किया जा सकता है, पर सवाल ये है कि अगर सरकार इंपोर्ट ड्यूटीज़ को रिड्यूस करेगी तो वो डोमेस्टिक मार्केट के लिए घाटा हो सकता है, और रही सही में डोमेस्टिकली तो आप रिड्यूस कर दोगे पर इंटरनेशनल प्राइस राइज हो रही है उसका क्या किया जाए। तो बोले उसके लिए एक तरीका बताया जाता है कि आप जो Edible Oil है उस पर सब्सिडी देना शुरू कर दो, जिससे कि गरीब परिवारों पर जो अभी कोविड का असर है, एक तरफ तो इनकम उनकी शॉर्ट पड़ रही है तो दूसरी तरफ कहीं ना कहीं उनको ये सपोर्ट अगर मिल जाएगा तो वो Edible Oil की एक्सेसिबिलिटी को बिल्कुल मतलब कहीं ना कहीं अपनी एक्सेसिबिलिटी इंश्योर करने में सक्सेसफुल हो पाएंगे। ठीक है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू उनको अवेल करा दी जाए, अन्नपूर्णा जो दुकानें होती है उनके थ्रू। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है what Bangla-Lanka currency swap means. तो सबसे पहले तो दे, देख लेते हैं माजरा क्या है, मुद्दा क्या है। देखो बांग्लादेश का सेंट्रल बैंक जो है वो अब 200 मिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप के लिए एग्रीमेंट कर चुका है श्रीलंका के साथ में। तो बात यह आ जाती है कि करेंसी स्वैप का मतलब क्या होता है, पहले तो ये जानते हैं। इसका मतलब ये होता है कि बांग्लादेश जो है वो श्रीलंका को 200 मिलियन डॉलर उधार में दे देगा और श्रीलंका बदले में बांग्लादेश को श्रीलंकन रुपीज़ में रिटर्न करेगा पैसा ब्याज सहित। तो ऐसे में बांग्लादेश तो हेल्प कर रहा है डॉलर के तौर पे, डॉलर की फॉर्म में, और श्रीलंकन जो श्रीलंकन गवर्नमेंट जो रीपे करेगी पैसा वो होगा श्रीलंकन रुपीज़ में। तो ऐसे में ये हो गया Currency Swap. करने की नौबत क्यों आ गई? अभी क्या है, श्रीलंका के ऊपर कर्जा लगातार बढ़ता चला जा रहा है और हर साल श्रीलंका को कम से कम 4.05 मिलियन डॉलर जो हैं वो देने होते हैं। अब क्या है, श्रीलंका के पास में टोटल ही उनके पास में फॉरेन एक्सचेंज कितना बचा है, 4 मिलियन का। तो ऐसे में आ गया क्राइसिस। अब आप एक बार तो पूरा पैसा दे दोगे, फिर अगले साल की क्या गारंटी है? तो ऐसे में बांग्लादेश बैंक के साथ में यह एक एग्रीमेंट कर लिया और उसमें बांग्लादेश ने हेल्प देने की बात कर दी। तो क्या ये एक अनयूजुअल स्टेप नहीं हुआ? क्योंकि बांग्लादेश हमेशा से एक ऐसा कंट्री है जो कि रिलाय कर रहा है दूसरे कंट्रीज़ के ऊपर, हेल्प देता है, इंडिया भी देता रहता है हेल्प, चाइना का कार्ड भी खेलता रहता है इंडिया के साथ में। इंडिया जब भी कोई बात नहीं मानता तो क्या करते हैं ये छोटे कंट्रीज़, एक ही चीज़ बोल देते हैं भाई आप करो तो ठीक है, नहीं हम तो चाइना के साथ करेंगे। अब फिर इंडिया पे वो चीज़ कहीं ना कहीं दबाव बन जाती है कि भाई चाइना अगर इस रीजन में, साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट में अगर अपनी डोमिनेंस क्रिएट करता रहा तो कहीं ना कहीं इंडिया के लिए मुश्किलें हो जाएंगी। जैसे हमने बात की था स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की, जिसके चलते चारों तरफ से इंडिया को घेर रहा है चाइना, ठीक है। तो उस चीज़ के चलते कहीं ना कहीं इंडिया को भी हेल्प देनी पड़ती है। अब बात यह आ गई कि बांग्लादेश भी हेल्प कर रहा है, तो ये चीज़ एक तो हम देखें पॉजिटिवली देखा जाए तो अभी तक इंडिया पे ही कहीं ना कहीं इकोनॉमिकल बर्डन रह रहे थे साउथ एशिया की अगर बात करें तो वहाँ पर अगर बांग्लादेश भी वॉलंटरीली कंट्रीब्यूट करना चाहे, हेल्प करना चाहे अपने साथ वाले देशों को, तो वो एक अच्छी बात है। पर और जो चीज़ चीज़ें हैं वो अगर देखें तो पिछले दो दशकों में बांग्लादेश की इकोनॉमी ने जो ग्रोथ रजिस्टर की है ना वो काबिल तारीफ है, जिसमें बांग्लादेश मतलब बॉटम से बिल्कुल अप की तरफ बढ़ रहा है। 2020 में साउथ एशिया में फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी रही है बांग्लादेश की। इवन इंडियन इकोनॉमी तो हमें पता है 2020-21 में क्या कर गई, 8% से कॉन्ट्रैक्ट और कर गई। बांग्लादेश की इकोनॉमी 5.2% से ग्रो कर गई थी 2020 में जबकि, और 2021 में एक्सपेक्टेड है कि कहीं ना कहीं 6.8% की ग्रोथ रेट रजिस्टर करेगा बांग्लादेश। और साथ में इंडिया में जितनी पर कैपिटा इनकम है उसको भी ओवरटेक कर चुका है बांग्लादेश पिछले साल में। तो ऐसे में बांग्लादेश की इकोनॉमी अच्छा परफॉर्म कर रही है और बांग्लादेश के पास में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की बात करें तो लगभग 45 बिलियन डॉलर्स की फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बांग्लादेश के पास में अवेलेबल है। तो वहां से अगर चार दो सौ मिलियन डॉलर की हेल्प अगर श्रीलंका को कर दी जाती है तो बांग्लादेश के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी। अच्छा, श्रीलंका ने क्या इंडिया को अप्रोच नहीं किया? जी बिल्कुल किया था अप्रोच। एक बिलियन डॉलर का क्रेडिट स्वैप भी फाइनलाइज हुआ था हमारी सरकार और श्रीलंका सरकार के बीच में। पर होता क्या है कि श्रीलंकन सरकार के द्वारा कोलंबो में एक डिसीजन लिया जाता है जिसमें कोलंबो पोर्ट को डेवलप करने के लिए अडानी ग्रुप के साथ में मिलकर काम करना था और अडानी ग्रुप को रिजेक्ट कर दिया। तो ऐसे में भारत सरकार ने कह दिया कि हम भी आपकी हेल्प नहीं करेंगे। अल्टीमेटली क्या हो गया, एग्रीमेंट खत्म। नहीं तो एक बिलियन डॉलर की हेल्प देने वाला था इंडिया, प्रॉब्लम उनकी सॉर्टेड थी।
दूसरी तरफ 2019 में जो ईस्टर पे अटैक होता है ना, उस टाइम पे वहाँ पर जो चर्चेज हैं तो I S I S के द्वारा अटैक कराया जाता तो वहाँ पर टूरिज्म बिल्कुल कोलैप्स कर गया, रही सही में पेंडेमिक ने और हाल ख़राब कर दिए। तो ऐसे में कहीं ना कहीं उनके पास में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की कमी आगे रह गया कितना, केवल चार मिलियन डॉलर का, बिलियन भी नहीं, चार मिलियन डॉलर्स का। तो ऐसे में कहीं ना कहीं वो रिलाई करते हैं फिर रेमिटेंस पे कि हाँ जो श्रीलंकन्स बाहर जाके काम कर रहे हैं वो पैसा भेजेंगे, डॉलर्स भेजेंगे, पर वो भी इतना ज़्यादा नहीं आता जितना कि श्रीलंका अपनी डिमांड पूरी कर सके। आज श्रीलंका पे पाँच बिलियन डॉलर का तो चाइना चाइना का कर्जा है। अब आप ये देखो हाल क्या है इस देश का, ठीक है। तो देखो वैसे तो इंडिया हेल्प करने के लिए रेडी है, पर वही चीज़ है कहीं ना कहीं हमारी भी तो नीड्स होती है, हमारे भी कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, आप उनको चलते हैं कैंसिल कर देते हो तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती है। देखो सार्क कंट्रीज़ के साथ में करेंसी स्वैप का जो एग्रीमेंट है, देखो साउथ एशियन कंट्रीज़ के लिए ये इंपॉर्टेंट ग्रुप है, इस ग्रुप के बारे में आप पढ़ोगे सार्क को, सार्क के बारे में यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से 1985 में स्टैब्लिश किया गया था, कौन कौन से कंट्रीज़ हैं, क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है, ये मतलब बिल्कुल ठंडे बस्ते में पड़ा है एकदम, ठीक है। अब होता क्या है कि इंडिया ने कमिटमेंट दिए हुए हैं कि दो बिलियन डॉलर तक की हेल्प प्रोवाइड कर देगा सार्क कंट्रीज़ में अगर कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम होती है, और वो फैसिलिटी जो होगी वो मिलेगी क्रेडिट स्वैप फैसिलिटी, जिसमें क्या होगा इंडिया तो डॉलर्स में हेल्प दे देगा और उल्टे रिटर्न ले लेगा ब्याज सहित उस पर्टिकुलर कंट्री की करेंसी से, ठीक है। तो ऐसे में क्या है, कहीं ना कहीं एक बैकस्टॉप लाइन फिक्स की गई थी कि कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म में अगर रीजनल क्राइसिस भी आता है, थोड़ा बहुत बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस आता है किसी भी कंट्री को, क्योंकि हमने भी कोई ज़माने में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस का सामना किया था नाइनटीन नाइंटीज़ में, तब जाकर के ही तो हमने LPG policy, liberalisation, privatisation, globalisation वाली जो पॉलिसी थी वो हमने अडॉप्ट की थी। तो ऐसे में कहीं ना कहीं इंडिया ने अपनी तरफ से एक बड़ी इकोनॉमी होने के नाते south Asian south Asian countries के साथ में एक ये कमिटमेंट लिया था। अब जैसे कि श्रीलंका और बांग्लादेश का ये एग्रीमेंट है तो ये तो अच्छी बात है, क्योंकि अब बांग्लादेश की इकोनॉमी भी कहीं ना कहीं राइज कर रही है, तो इंडिया की अब ये ऑब्लिगेशन जो थी दो बिलियन डॉलर की हेल्प प्रोवाइड करने की, वो अब कहीं ना कहीं रिड्यूस होती हुई हम देख सकते हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है कि लक्षद्वीप एडमिनिस्ट्रेशन के अगेंस्ट में एडमिनिस्ट्रेशन जो ने जो प्रपोजल दिए उसको लेकर के लोकल्स क्यों नाराज है। तो पहले तो हम देख लेते हैं मैप लक्षद्वीप का। यहाँ पर आप देखो ये केरला कोस्ट है जिसको मालाबार कोस्टल रीजन भी बोला जाता है, मालाबार कोस्ट लाइन भी बोली जाती है। नंबर एक बात तो ये होगी। दूसरा, लक्षद्वीप में इंपॉर्टेंट कौन कौन से आइलैंड्स है जिसमें चेटलाट, ऐसे किल्टान, ऐसे कदमात, ऐसे एंड्रोथ, कवरती, कल्पेनी और मिनिको, ये इंपॉर्टेंट आइलैंड्स है, नाम याद रखना। इनमें से कोई भी चार पांच के नाम कॉम्बिनेशन में देकर के पूछ सकती है यूपीएससी ये कौन सी टेरिटरी में लोकेटेड है। अब उसमें अंडमान निकोबार और इसमें आप कंफ्यूज मत होना, ये लोकेटेड है कहाँ पर, लक्षद्वीप में। और ऑफ और इधर से कोची और कोझिकोड देख ही सकते हो केरला से, तो ये अरेबियन सी में लोकेटेड है, ये ध्यान रखें। दूसरी ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो लक्षद्वीप में लगभग छत्तीस आइलैंड है, जिनमें से बारह ऐसे आइलैंड्स हैं जो कि केरला के आसपास में लोकेटेड हैं और असेंशियल सप्लाईज के लिए वो केरला से आना जाना अपना लगाए रखते हैं। तो ओवरऑल इन 36 आइलैंड्स में से 10 आइलैंड जो हैं वो ही इनहैबिटेटेड है, that means वहाँ पर लोग रह रहे हैं। बाकी 26 आइलैंड जो हैं वो कहीं ना कहीं बिल्कुल सुन है, जंगल है वहाँ पर, ठीक है। तो मालाबार डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो पहले मालाबार डिस्ट्रिक्ट यहाँ भी बात कर रहा हूँ मैं, इस वाले रीजन की, मालाबार कोस्ट, ठीक है। Malabar district of Madras presidency 1956 में जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की रिकमेंडेशन आई, ये लक्ष्मीकांत में दिया हुआ है, तो उसमें आप देखोगे कि 1956 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन किया जाता है, फिर बाद में केरला एक नया स्टेट बनता है और उसी टाइम पे लक्षद्वीप को यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया जाता है। तब से लेकर अब तक वहाँ पर यूनियन टेरिटरी जो है लक्षद्वीप की, उसको ऑपरेट करवाया रहा है, उसको एडमिनिस्टर करवाया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, अपने रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा, जिसको हम एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ यूटी बोलते हैं। अगर डेमोग्राफी की बात करें तो 2011 की सेंसस के हिसाब से पैंसठ हज़ार पॉपुलेशन यहाँ पे रहती है और ये इंडिया की स्मॉलेस्ट यूनियन टेरिटरी है एरिया वाइज, ध्यान रखेंगे आप। दूसरी चीज़ अगर देखें एरिया वाइज क्या मतलब उस तरीके से पॉपुलेशन वाइज, ये ध्यान रखें आप। और दूसरी तरीके तरफ देखो तो इसमें पॉपुलेशन शेयर की बात करो तो 96% तो मुस्लिम्स हैं और शेड्यूल ट्राइब देखोगे तो वो 94.8% है। मतलब 100 आदमी है उनमें से 96% तो 96 लोग तो हो गए मुस्लिम्स, और जो 100 आदमी है उनमें से 98, 95 लोग जो हैं वो हैं शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करने वाले। तो एक तो यहाँ पर एक रिलीजन को ध्यान में रखना आप, और ये एथनिसिटी को ध्यान में रखना। और यहाँ पर लैंग्वेज बोली जाती है मलयालम, क्योंकि यहाँ पर केरला से कनेक्शन है तो मलयालम लैंग्वेज हो गई, और यहाँ की एक नेटिव लैंग्वेज है जिसको बोलते हैं दिवेही। ये दो लैंग्वेजेज यहाँ पे चलती है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पोर्शन आपके सामने स्क्रीन पे, हो सकता है इसमें से क्वेश्चन मिल जाए आपको। पॉलिटिक्स जो है वो ये है यहाँ पर कि यहाँ पर जो लोकसभा की इनकी जो सीटें हैं वो कहीं ना कहीं आप देखोगे वो अभी एनसीपी के अंडर में है, ठीक है, दो हज़ार प-, 2014 से लेकर अब तक। और कांग्रेस, और कांग्रेस एक डोमिनेंट पार्टी रही है वहाँ पे। बीजेपी और कम्युनिस्ट पार्टी की अगर बात करें तो भी थोड़ी बहुत स्मॉल यूनिट्स वहाँ पे चल रही है, तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इशू भी है। पर हमारा मुद्दा क्या है मेन, हमारा मुद्दा यहाँ पर है ज्योग्राफी और इस मुद्दे को जानना। पॉलिटिक्स में कौन सी पार्टी डोमिनेट कर रही है, कौन सी नहीं कर रही, उससे हम थोड़ा बचें तो ठीक है, बस पता हो जाए बस वो ठीक है, ठीक है। दूसरी तरफ यूटी एडमिनिस्ट्रेशन में आप देखोगे तो वहाँ पर द्वीप पंचायत काउंसिल भी चलती है, मतलब वहाँ पर आइलैंड पंचायत काउंसिल भी काम करती है, और वहाँ पर मेजोरिटी जो है ज़्यादातर वार्ड्स में कांग्रेस को मिली है डिस्ट्रिक्ट पंचायत में जो इलेक्शन अभी कंडक्ट करवाए गए थे 2017 में। तो ऐसे में वहाँ पर लोकल कम्युनिटी या लोकल सरकार देखोगे तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी, जस्ट उसके ऑपोजिट है, अपोजिशन पार्टी हो गई। अब देखते हैं मुद्दे क्या है, कौन कौन से मुद्दों पर ये आमने सामने खड़े हैं सारे के सारे। देखो अभी एडमिनिस्टर एडमिनिस्ट्रेटर हैं लक्षद्वीप यूटी के प्रफुल्ल के पटेल, तो उनके द्वारा क्या क्या प्रपोजल किए गए जिसके चलते ये परेशानियां हो रही हैं, जिसमें पहला तो काम है काउ स्लॉटर एंड बीफ, कि काउ स्लॉटर एंड बीफ में बैन लगाने की बात की गई थी। तो इस चीज़ को वहाँ के लोगों ने समझा कि ये हमारे कल्चर के ऊपर आप अटैक कर रहे हो, हमारी जो ईटिंग हैबिट्स है आप उसको कैसे डायरेक्ट कर सकते हो। दूसरा टू चाइल्ड पॉलिसी, बोले पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस में जो इलेक्शन होंगे उन इलेक्शंस के अंदर वही लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके बच्चे दो या दो से कम हो। हाँ, जब ये कानून लाया गया, रेगुलेशन 2021 लाया गया, तो उसमें ये कहा कि अगर जिनके बच्चे ऑलरेडी दो या दो से ज़्यादा हैं तो वो अब और बच्चे पैदा नहीं करेंगे अगर उनको चुनाव लड़ना है। तो इस चीज़ से भी वो नाराज़ हो गए कि आप इस तरीके से कैसे हमें क्वेश्चन कर सकते हो, आपका क्या मोटिव है, आप कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर लोकल एथनिसिटी को परेशान करना चाहते हो। तीसरा पॉइंट ये आ जाता है लिकर को सर्व करने से रिलेटेड। देखो टूरिस्ट प्लेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट, लक्षद्वीप अगर देखो तो, तो वहाँ पर शराब की मतलब जो आप कह सकते हो ना सर्विस है, वो वहाँ पर जो इनहैबिटेड जो दस आइलैंड्स है ना, वहाँ पर किसी भी रिजॉर्ट में वाइन नहीं है। तो मोर और लेस आप देख सकते हो कि नियर प्रोहिबिशन वहाँ पे लगा हुआ है, मतलब प्रतिषेध है कि शराब यहाँ पर कोई नहीं पिएगा। हाँ, बचे हुए 26 जो दूसरे आइलैंड्स हैं वहाँ पर अगर किसी ने कोई रिजॉर्ट खोल रखा है तो वहाँ पर वाइन सर्व करना अलाउड है। तो ऐसे में लोग यहाँ पर सोच रहे हैं कि वाइन अगर आप हमारे यहाँ पर लोकल जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं उन आइलैंड्स पे भी आप सर्विस करना शुरू कर दोगे रेस्टोरेंट में, तो बोलो वो चीज़ गलत हो जाएगी। फिर बात आ जाती है लैंड एक्विजिशन पावर को लेकर के भी रेगुलेशन किए गए, जिसमें लक्षद्वीप डेवलपमेंट अथॉरिटी रेगुलेशन ये डिक्लेयर किए गए। इसमें मेन मुद्दा ये है कि मालदीव जैसा एक आइलैंड कंट्री अगर डेवलप हो सकता है तो क्यों ना फिर लक्षद्वीप को भी डेवलप किया जाए उसी तरीके से, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिज्म को अट्रैक्ट किया जा सके। तो यहाँ पर रेजिडेंट्स ने ये प्रोटेस्ट कर दिया कि आप कैसे हमारे से बिना कंसल्ट किए इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट यहाँ पे चला सकते हो, टूरिस्ट प्रोजेक्ट आप चलाना चाहते हो तो इससे तो कहीं ना कहीं इकोलॉजी को प्रॉब्लम हो सकती है, लोग आएंगे यहाँ पर कचरा फैलाएंगे, ये परेशानी हो जाएगी। तो ऐसे में एडमिनिस्ट्रेशन के इस मुद्दे पर भी कहीं ना कहीं प्रोटेस्ट देखने को मिला। फिर बात आ जाती है एंटी गुंडा रेगुलेशन। इसमें आप देखोगे एंटी सोशल एक्टिविटीज़ रेगुलेशन, इसमें क्या किया गया कि यहाँ पर लक्षद्वीप टेरिटरी में अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी एंटी सोशल एक्टिविटीज़ हो रही है, तो उनको उनको सज़ा दे दी जाए दस साल तक की। तो पॉइंट अब यह आ जाता है कि दस साल तक की सज़ा देने की नौबत तो तब आएगी ना जब क्राइम रेट यहाँ पर ज़्यादा हो। बताया ये जाता है कि लक्षद्वीप में इंडिया में सबसे कम क्रिमिनल केसेस आते हैं, मतलब क्राइम रेट सबसे कम है। तो ऐसे में आप रेजिडेंट्स के ऊपर अटैक करना चाहोगे अगर कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन को अपोज करता है, तो ऐसे में प्रोटेस्ट हो गया। फिर कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है उस पर बात की गई। बोला लक्षद्वीप में पिछले एक साल से एक भी केस नहीं आया, और अभी जब से ये जो पहली वेव डाउन हुई थी दिसंबर के टाइम पे जब टूरिज्म ओपन किया गया तो लोग यहाँ पर आ गए, लोगों को एंट्री भी दे दी कि आपने अगर 48 घंटे में आरटीपीसीआर टेस्टिंग करवा ली और उसमें अगर आपकी नेगेटिव रिपोर्ट हो तो आराम से आप यहाँ पर आकर के अपनी मस्ती कर सकते हो। अब लोग वहाँ पर पहुँच गए और हुआ क्या, सेकेंड वेव के टाइम पर वहाँ पर तिहत्तर सौ केस और अट्ठाईस जनों की डेथ हो गई। तो ऐसे में वहाँ के लोगों को ये चिंता सताई जा रही है कि हम एक ग्रीन जोन थे, हमारे टैग मिला हुआ था कि हमारे यहाँ पर कोई केस नहीं है और बाहर के लोग आकर के हमें यहाँ पर परेशान कर रहे हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये सारे मुद्दे थे जिनको हमने जाना कि क्या तो प्रपोजल है और क्या प्रोटेस्ट है। ठीक है, आगे देखते हैं। फिर एक छोटी सी पेपर क्लिप में बताया जा रहा है कि यूएसए में डाई ए बी जेड आई करके एक ड्रग है, उसको अभी ट्रायल पे किया गया चूहों पर और रिजल्ट अच्छे मिले हैं। ठीक है, अब कोविड के कितने ही डेडलीस्ट, कितने ही म्यूटेशन हो चुके हो, कितने ही डेडलीस्ट वेरिएंट बन चुके हो, बोला हर एक वेरिएंट को कंट्रोल करने में सक्सेसफुल रहा है। इवन आप देखोगे इंडिया जो अभी तक, मतलब इंडिया वाला तो नहीं, ये B point one point three five one variant जो है उसको भी कहीं ना कहीं इनहिबिट कर दिया, मतलब रोक दिया उसके भी स्प्रेड को। तो अभी तो देखो अंडर ट्रायल है, यूएसए के भी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने इसको अप्रूवल नहीं दिया है, बट एक ये आशा की किरण है कि एक ड्रग भी तैयार हो रही है, जो कि अच्छी बात है। आगे चलते हैं इकोनॉमी पेज से जीएसटी काउंसिल के बारे में आप खुद से रिवाइज कर लोगे, हम कुछ भी नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो गया है। बचे हुए आर्टिकल्स भी आप खुद से करोगे, बस ये केवल एक लास्ट है जिसमें मैं डेटा बता रहा हूँ आपको कि बैंक में, बैंकों में जो फ्रॉड्स हो रही है वहाँ पर दो स्टोरीज निकल के आती है कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स में तो ये फ्रॉड्स कम हुए हैं, जबकि प्राइवेट लेंडर्स में कहीं ना कहीं पैंतीस परसेंट केसेज राइज हुए हैं। तो इसी चीज़ को यहाँ पर डेटा के थ्रू बताया जा रहा है कि देखो यहाँ पर कि प्राइवेट बैंक्स में जहाँ पर सैंतीस सौ दस इंसिडेंट हुए हैं अब की बार, पिछले साल केवल तीन हज़ार पैंसठ इंसिडेंट हुए थे जहाँ पर कुछ ना कुछ लॉसेस देखे गए थे, फर्जीवाड़ा गफला देखा गया था। सिमिलरली फॉरेन बैंक्स हैं जो दूसरे बाहर के जो बैंक यहाँ पर ब्रांच खोल रहे हैं उनमें भी यही हुआ है, जबकि जो आप ये फॉरेन बैंक में क्या हुआ है वो देख लो, यहाँ पर बताया हुआ है कि नौ सौ बहत्तर करोड़ रुपए का गफला देखा गया था, फ्रॉड देखा गया था पिछले साल, जो बढ़ करके तैंतीस सौ पंद्रह करोड़ रुपए का हो गया फॉरेन बैंक्स में। सिमिलरली आप देख सकते हो पब्लिक सेक्टर बैंक्स में पिछले साल एक सौ अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए का लॉस एक तरीके से देखा गया था, फ्रॉड देखी गई थी, जो कि घट करके कितनी हो गई, इक्यासी हज़ार नौ सौ एक। तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स में तो कहीं ना कहीं फ्रॉड्स कम हुए हैं, जबकि प्राइवेट और फॉरेन बैंक्स में आपको इंक्रीज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में अगर आपको कहीं पर भी साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड कुछ लिखना हो ना तो ये डेटा कोट कर सकते हो कि बैंकों में फ्रॉड जो है वो इंक्रीज हो रहा है। बाकी प्रैक्टिसेस को भी एक दूसरे से लर्न करना चाहिए, एक्सपीरियंस भी शेयर होने चाहिए, वो सारे काम करते ही हैं सारे एक्सपर्ट्स। बस इतना ही डिस्कशन है, बाकी आप खुद से देख लेना, पेपर में शेयर कर दूंगा। Thank you very much.